नमस्कार दोस्तों 18 जुलाई 2020 के एडिटोरल डिसकुशन में आपका स्वागत है आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ बहुत सारा लोग कमेट सेक्शन में बोल रहे हैं कि सर टाइमस ओफ इंडिया के एडिटोरल को भी इंकूड कर लीजे इंगनॉमिक टाइमस को भी कर लीजे हिंदू बहुत बाइस्ट है देखे इसमें कोई डाउट नहीं है कि हिंदू बाइस्ट है बड़ बात यह है कि हिंदू का जो एडिटोर होता है मैं फरस्ट अफॉल लगबग सारे आर्टिकल्स को इंकूड करने के कोशिश करता हूँ तो उससे होता क्या है कि एक consolidated holistic way से पिछले कुछ दिन के जो भी important current affairs है वो आपके सामने आ जाते हैं दूसरी बात भले ही हिंदू में जो viewpoint दे रखा है वो biased हो उसमें मैं अपने viewpoint पर देता हूँ कुछ अलग से चीज़ें मैं online उठाता हूँ कुछ maps जो कि मैं different sources से आपके लिए लेके आता हूँ और आपको चीज़ें समझाने कोशिश करता हूँ तो देखें बहुत ज़्यादा newspapers पर अभी मत भागिए मैं आपको suggestion दे रहा हूँ आगे आने वाले समय में मैं और current affairs की वीडियो आऊँगा ठीक अगले कुछ एक या दो महीने में जिससे आपकी holistic त्यारी हो जाए current affairs की इस समय पर इस viewpoint की तरफ मत जाएए कि अलग-अलग newspaper से हम articles को उठाते हैं और ये सब चीज़ें करते हैं क्योंकि देखें अलग-अलग newspaper से अगर आप article उठाओगे तो खिचोड़ी पकेगी अगर आपको कोई ये बोल रहा है कि भाई ये अपनी त्यारी की देराओं चार newspaper को देखो तीन newspaper को देखो तो आप कहते हैं कि suicidal attempt करो एक newspaper को पकरो उस newspaper के अच्छे चीज़ों को नेकी कोशिश करिए तो वही मैं आपको करने को कोशिश कर आँ और समय समय पर आने पर मैं अपने current affairs के initiatives को और refine करूंगा इसे थोड़ा patient रखिए अभी सिर्फ हिंदू पर focus करते हैं कुछ लगा ऐसा दूसरी जगह पर जो बिल्कुली skip नहीं किया जा सकता है करना ही करना है तो मैं जरूर इंकूर्ट करूंगा ठीक है तो शुरुबात करते हैं पहला है इरान इसको लिखा है राके शूद जी ने फारमर डिप्लोमेट रह चुके हैं ये Observer Research Foundation में distinguished fellow है इनके viewpoints काफ़ी important है यहां पर रहे हैं देखिए इंडिया चाइना इरान इसके बीच में 400 billion dollar की deal हुई है जिसके चलते एक rail project था चा बहार port project के अंदर उसके लिए कहा जा रहा है कि इंडिया को उसके निकाल दिया गया अब उसके उपर काफ़ी politics में भी बवाल सा उठता नजर आ रहा है इन सारे points को हम इस वीडियो में इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे next article है university examination guidelines that score low इसको लिखाए फैजन मुस्तफा जी ने सुगोष जोसी जी ने यह जो फैजन मुस्तफा जी है वाइस चांसलर है नल सर उनिवरस्टी के तो देखें यहां पर मुस्तफा जी ने कुछ बहुत अच्छे viewpoints दिये हैं मुझे एक्चली में इनके viewpoints कुछ बहुत अच्छे viewpoints लगी चुक्क इन्होंने बहुत practical viewpoints दिये हैं युनिवरस्टी ग्रांट्स कमिशन ने अभी गाइडलाइस निकाली है 6 जुलाइक और उस गाइडलाइस के थूप बोलाए कि भाई देखें एक्जाम होंगे फाइनल सेमिस्टर के एक्जाम होंगे तो यहां मुस्तफा भी बता रहे हैं कि यह गाइडलाइस कैसे गलत हैं कैसे बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटरी हैं तो इस आर्टिकल को मैं बताऊंगा अगला है beyond the pale यहां पे देखें political morality की बात की गए अशोग कहलोट और जो उनके deputy CM थे सचिन पाइलेट इनके बीच में बवाल सा होता नजरा गया राजस्थान में यह बवाल हो रहा है इससे पहले मद्दपदेश में कुछ ऐसा ही बवाल हुआ था जिसमें कमत कमननात जी जो समय की चीफ मिनिस्टर थे उनकी सरकार गिर गई यह मार्श दो हजार बीस की बात है और शुवरास्थिंग चौहान फिर से चीफ मिनिस्टर बन जाए तो देखे यहाँ पर पॉलिटिकल मोरालिटी में सवाल उठाया गया है क्या हो रहा है इस अशोग गहलोट और सचिन पाइलेट के बीच में किस तरीके से सचिन पाइले यहाँ पर देखे टेस्ट पॉजिटिविटी रेट की बात की गई यह बोला गया कि पिछले कुछ दिनों में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट कॉरोना वाइरस का ज्यादा आ रहा है फिर स्पेसिफिक स्टेट वाइस बात की गई है कि कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स कौन कौन सी जगों पर problem को deal कर रहे हैं और कैसे हम ये जो infections आ रहे हैं coronavirus को इससे लड़ने में अपनी fight को बढ़ा सकते हैं कुल मिला कि यहाँ पर बात ये की गई है कि जो states हैं वो अपने numbers को छुपाने कोशिश कर रहे हैं coronavirus को control करने पर ध्यान न देके वो अपने numbers को दबा रहे हैं जो की बिलकुल गलत है तो उसके बारे मौतर ने क्या बोला ये देखेंगे और finally ये article है तेलांगना COVID trials and tribulations यहाँ पर कुछ specific cases की बात की गई कि कुछ लोगों को कैसे तेलांगना में अपना इलाज कराने में problem हुई कैसे COVID-19 तेलांगना में शुरू हुआ कैसे तेलांगना की सरकार ने irresponsible तरीके से COVID-19 के crisis को deal किया यह सारी बाते मैं यहाँ पर इस article बताएगे जोसों मैं इस article को discuss कर नहीं रहा हूँ बहुती simple भाषा में लिखा गया यह article आपको जाके पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं चुकि एक specific state की बात हो रही है तो state pieces के लिए तो important हो सकता है बट UPS एक perspective से मैं नहीं बोलूँगा यहाँ पर कुछ काम का है बट आप एक पढ़ लो चुकि यह जो COVID की news है जो COVID के statistics हैं यह statistics and transitioning है आगे आने वाले समय में statistics बदल जाएंगे तो बहुत ज़दा focus भी नहीं मारा ना इन पर इसलिए इस article को आज की rate में मैं skip कर रहा हूँ और यह total articles थी editorial के जिसमें शुरुवात हो रही है Iran ties need quite diplomacy Iran must continue to remain politically engaged with Tehran despite its partnership plan with China India China के बाद जो standoff हुआ है वहाँ पर एक तरीके की race चल गए पहले तो arms में एक race चली इंडिया ने कितनी सारी military purchasing की अब ऐसा लग रहा है सामने से दिख रहा है कि China इंडिया के interest को hurt करना चाहता है और वो interest को hurt कैसे करेगा तो दूसरे तरीकों से hurt करेगा कोशिश करो और आप देखो कि Iran is actually an ally of India यहाँ पर देखा जाया है सामने सामने से जो देखने को मिल रहा उसे साथ से तो आप कह सकते हो कि काफी हद तक इरान को अपनी तरफ खीच के लेके गया है चाइना एक 400 billion dollar की deal को साहिब करके हाला कि इस 400 billion dollar की deal के पीछे भी बहुत सारी डिप्लोम ऐसी चल रही है इनको हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहले तो दोस्तों हम लोग इरान का मैप देखते हैं यह देखें यह आपको इरान का मैप नजर आ रहा है बॉर्डर्स देख लेते हैं कौन-कौन सी कंट्रिस के साथ इनके बॉर्डर्स बनते हैं तो इरान के नौर्थ में है कैस्पेंसी दोस्तों इसी के नौर्थ में आपको अजरबाइजान भी नजर आ जाएगा ठीक है अजरबाइजान काफी सुन्दर से ये बाकू इसकी कैपिटल है कैस्टनिसी की किनारे है बड़ा ही खुट सूरस्ट सा शहर है कभी मौका में ले जरूर जाहिए फिर अर्मेनिया यहां रहा है अर्मेनिया और अजरबाइजान में काफी लंबा पंगा चल रहा है इरान के सुन्द बाहर पोर्ट है यह जो स्टाइट है इसको आप बोलते हैं स्टाइट फॉर्मस ये जो कंटी है यह वह भाली है यूद्छ अरब एमिरेट्स ये वाली जो कंट्री है ये है साउधी अरेबिया और ये वाली जो कंट्री है ये है उमान ये है इरान का मेश त्थोस्पम ठीक है? इसके आगे है जाते हैं चाहबाहार port आपको यहाँ नजर आदा जैसा कि मैंने आपको बताया और इधर आपको गौदर पोर्ट नजर आदा गौदर पोर्ट पाकिस्तान में है और चाहना पाकिस्तान एकनॉमिक कोरिडोर के लिए गौदर पोर्ट बहुत इंपोर्टन है गौदर पोर्ट जो पोर्ट है वो Belt and Road Initiative का पार्ट है चुकि पूरा का पूरा चाना पाकिस्तान Economic Corridor Belt and Road Initiative का पार्ट है अगर आप चाह बाहर पोर्ट की बात करो दोस्तों तो चाह बाहर पोर्ट को डेवलप करने में इंडिया ने एक बहुत major role play किया है ठीक है यहाँ पे कुछ important points को देखिये इस map में यहाँ पे आपको जाहिदान नजर आ रहा है ये आपका इरान और अफगानिस्तान के border पे फिर इरान अफगानिस्तान के border पे आगे जाके जारांज नजर आ रहा है आगे जाके हाजी गग करके एक जगा है वो नजर आ रहा है ये कुछ important locations हैं दोस्तों ठीके और इस हाजी गग के पास ही एक जगा है जिसको बोल जाता है डेला राम डेला राम जारांज में इंडिया ने अभी अभी एक railway line complete किये कुछ सालों पहले इन सब 4 चीज़ों के बारे मैं आपको यहाँ पर बताने वारा दोस्तों देखते हैं कैसे शुरुआत हो रही इस चीज़ की ये बोला जारा दोस्तों की चाबाहार और जाहेदान तक का जो यह रास्ता है ना दोस्तों चाबाहर पोर्ट तक तो आपने अपने सामान को पहुचा दिया लेकिन चाबाहर पोर्ट से आपको अफगानिस्तान सामान लेके जाना है फिर अगर इंटरनेशनल नौर्थ सौट ट्रांस्पूर्ट कोरिडोर की बात करी तो तुर्कमेनिस्तान, उस्बेकिस्तान, तजीकिस्तान सब के साथ अपने ट्रेड रेलिशन्स को इंप्रूव करना है इंडिया को तो सिर्फ पोर्ट तक सामान को थो ही न पहुचाना है भले कांडला पोर्ट से चाबाहर पोर्ट की दूरी केवल एक हजार किलोमेटर की है लेकिन उसके आगे अगर अफगानिस्तान सामान भेजना है तो रेलवे लाइन डेवलप करनी है तो बोला गया कि जए चाबाहर और जाहेदान के बीच में इसका जो कॉंट्रैक्ट है वो इंडिया की एक कंपनी इरकौन को मेरा था इस कॉंट्रैक्ट को इरान ने कर दिया कैंसल ठीक है ना उसके आगे अगर आप बात करो यह । जारान्स से लेके डेलाज करके इक लाज भगा है जारान्स से लेके डेलाज करके, जो यह डिस्टेंस है, यह लगबग 200 किलोमेटर का है दोस्तो है पाइब पाइब जारान्स क greatness कई आप है के नोचपा व्र कर? पीट कर चुका है लेकिन ये चाबाहर पोर्ट से लेके जाहेदान तक की जो रेलवे लाइन थी इसमें काम हो गया थोड़ा धी में और इसकी एक वज़ा है उससे पहले एक और चीज़ देखी जाए दोस्तों की 2005 से लेके 2013 के टाइम पीरेंड में जो USA और इरान के रिष्टे थे वो बहुत ज़ादा खराब थे जिसके चलते है USA ने इरान के उपर बहुत सेंक्शन्स लगा रखे थे इरान की इकौनमी बिल्कुल ठप होने पर आ गई तो जो चाबाहर पोर्ट था ना ये इक तरीके का सिल प्लान ओफ एक्शन के चलते है USA P5 प्लस वन और इरान के बीच में एक डील हो गई और इस चाबाहर पोर्ट पे बहुत तेजी से काम होने लगा आप देखो के 2016 में हमारे प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी गए भी थे आपके इरान में तो देखें क्या लिखा हुआ है Things move forward after 2015 when sanctions on Iran East with the signing of joint comprehensive problem of action JCPOA इतनी मेनत के साथ ये इरान nuclear deal sign हुई थी Memorandum of Understanding was signed between Iran with Iran during Prime Minister Narendh Modi's visit to Tehran 2016 ने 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 मोदी जी तेहरान के 2016 में उन्होंने वहाँ पे इरान के साथ एक deal sign की और उन्होंने बोला कि जो शाहिद बेहिस्ती पोर्ट है, जो कि phase 1 प्रोजेक्ट, phase 1 है आपका चाबार प्रोजेक्ट का, वहाँ पे दो टर्मिनल्स को आपरेट करेगा इंडिया और उसमें सारे एकोपेंट्स बगारा को लगाएगा, फिर एक और milestone agreement साइन हुआ था किसके कि इसके बीच में, अफगानिस्तान, इरान और इंडिया की बीच में ये एक trilateral agreement था on establishment of international transport and transit corridor, जो कि अफगानिस्तान, इरान और इंडिया को जोड़ेगा, ठीक है इसमें इंडिया ने बोला 85 million dollar की capital investment होगी, साथ-साथ इंडिया ने बोला कि port container tracks के लिएम लोग 150 million dollar देंगे, यह जो port था दोस्तों, चाबाहर port और चाबाहर port डील अभी भी active है, इसका जो phase 1 था, यह 2018 में operational हो गया था, और 2018 से ही अफगानिस्तान में अपने wheat shipments को भेज रहा है, इंडिया, इसी चाबाहर project के थूँ, आप देखोगे दोस्तों, जब JCPOA आया, तो यह बात होई कि चा Social Economic Zone उतने efficiently बन नहीं पाया, चुकि Donald Trump आगया और Donald Trump ने cynically, बिना किसी चीज़ को ध्यान रखते हुए, पुराने सारे leaders के काम को बेकार करते हुए, इस JCPOA को cancel कर दिया, इसके खिलाफ, बहुत ज़ादा आवाजे उठी हैं, France, England, Germany ने in fact USA के खिलाफ बोला है, Donald Trump ने जो cynical decisions यह हैं, कि अपनी मर्जी से कुछ भी cancel कर देते हैं, उसका काफी नुकसान हुआ है, ठीक है, फिर आगे देखते हैं दोस्तों, ये जो 628 किलोमेटर की railway line थी ना आपकी, कहा से कहा तक की, चाबाहर पोर्ट से लेके जाहेदान तक, क्यों ये कहा जारा था, जाहेदान से जर railway line को बनाएंगे, और बनाते भी, problem क्या हो गई, problem ये हो गई, कि 2015 में sanctions लग गए, उसके बाद भी दोस्तों, भले ही 2015 में sanctions लग गए, इंडिया ने बहुत major role play किया, इंडिया ने USA से बात की, और इंडिया ने बोला कि देखिए, ये जो चाबाहर royal project है, और ये जो चाबाहर port project है, इसको आप अपने sanctions से बाहर निकाल दीजे, इंडिया ने अपनी foreign relation के थूँ, अपने foreign policy के थूँ, इरान के इन projects को US sanctions से अलग हटा दिया, और चाबाहर port पे काम किया, और चाबाहर port आज की date में function है, बट rail projects में थोड़ी सी देरी हो गई, दोस्तों, rail projects में देरी क्यो काम देंगे, signaling equipment देंगे हम 150 million dollars का, ठीक है, यह सब काम IRCON करेगा, इरान की responsibility क्या होगी, कि land leveling का काम वो करेंगे, procurement का काम वो करेंगे, तो local level पर जो कुछ भी चीजों की जुरुत है, cement में tea और land leveling, यह सब काम इरान करेगा, फिर steel tracks, rolling stocks, यह सब काम देगा, इंडिया देगा, यहाँ पर यह सब बात है, लेकिन एक problem होगी, दोस्तो, problem क्या हुई, कुछ equipments US से आने थे, जैसे कि mobile harbor cranes, rail mounted gantry canes, यह सारे equipments US से आने थे, इन equipments को US Treasury ने सही समय पर release नहीं किया, और यह equipments इंडिया पहुंच, यहाँ पर इरान पहुंच नहीं पाए, अच्छा, इरान इस यह चाबहार project से लेके जारांस तक की railway line बन जाएगी, फिर हमने डेलाराम तक का highway बना रखा है, तो हम कोशिश करेंगे कि हम तुर्क मेनिस्तान के boundary तक अपने इस railway network को लेके जाए, ठीक है, ताकि हम तुर्क मेनिस्तान के साथ भी अपने trade को कर पाएं, इरान के लंबे प् दोस्तों, यह है कि इरान ने जिन equipments के थुरू काम करना शुरू किया, वो वही steel rail tracks है, वही rolling stock है, जो की इंडिया ने provide किये हैं, तो इंडिया बहुत सारा सामान already इरान भेज चुका था लगाने के लिए, बट यूएस से जो सामान आना था वो आया नहीं और काम यहां पे रुख गया हैं दोस्तों, एक और problem हुई, कि इरान की एक company है, जिसका नाम है खताब अल-अन्बिया, इस खताब अल-अन्बिया को यूएस ने एक special designated entity बना दिया, तो अब हम इस country, इस company के साथ, आपकी खताब अल-अन्बिया के साथ, आपकी खताब अल-अन्बिया के साथ legally involved नहीं हो सकते, तो आप एक काम करो, एक दूसरा contractor appoint कर दो, आप देखिए, इरान के लिए ये सब humiliating बाते हैं दोस्तों, इरान, sovereign country है, उसके यहाँ पर जो भी project चलेगा, वो उसके हिसाब से चलेगा, अब अगर उसने किसी contractor को appoint किया, और आप बोल लें को एक third party ने contractor के साथ हम trade नहीं कर सकते, आप इसको अटा दो, तो क्या इरान के लिए इंडिया पर भरुसा करना आसान होगा, नहीं होगा, वहीं पर चाइना सीधे-सीधे US से लड़ाई करके इरान की मदद करेगा, तो इस समय पर इरान को तो चाइना ही, आप कह सकते हैं ना, mature partner नजर इंडिया थो ने, mature partner नजर आएगा, जो US के pressure की चीज़ें, चलते चीज़ों को कम कर देता है, अच्छा, एक और बात है, इरान में और भी बहुत से states हैं दोस्तों, इंडिया में, ये जो हजीगत नाम की जगा है न दोस्तों, इस हजीगत नाम की जगा पर एक development हुआ है, य अब इसी बात है, ये railway line के constructions बहुत ज़रूरी हैं इंडिया क्लिए, क्योंकि अगर future में अजीगत नाम की जगा पर iron ore का exploration होता है, तो इंडिया को इससे काफी फायदा हो सकता है, इंडिया की steel industry गले iron ore की काफी ज़रूर से, हाला कि iron ore इंडिया भी produce करता है, बट अपने sources क diversify करना ज़रूरी है, उनको producer करके आप दूसरी countries को बेच सकते हो, फायदा कमा सकते हो, profit कमा सकते हो, तो बहुत सारे stakes involved हैं दोस्तों, इरान और इंडिया के, अच्छा, क्या इरान चाइना को बहुत जदा पसंद करता है, नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है कि इरान चाइ इरान से बिलकुल लडस आ गया है, अभी देखिए, JCPOA आया था दोस्तों, Joint Comprehensive Program of Action, JCPO कि थुरू इरान और P5-1 में एक डील हुई थी, उस डील को डॉनल्ड टरम ने कैंसल कर दिया, उसी डील के चलते एक पैललल resolution आया था, UNSC Resolution 2231, जिसमें क्या बोला गया, कि भगिय डॉनल्ड टरम बोल रहा है कि हाँ भाई, यह जो 5 साल का restriction लगा है, इंपोर्ट का, conventional weapons पे, इरान पे, इसको हम enforce करेंगे, तो इस बात पर फ्रांस और इंगलेंड चलनाने लगे कि आप कर क्या रहे हो, आपने JCPOA को honor किया नहीं, उसको cancel कर दिया, और उसके parallel जो इरान ने UNSC Resolution 2231, sign किया है, इसको enforce करने की बात कर रहे हो, तो सीधे-सीधे duplicity का इलजाम लगाया है, डॉनल्ड टरम पे ओपर, किसने, UK ने, किसने, फ्रांस ने, डॉनल्ड टरम की जो policies रही न, बटी अजीब सी रही है, अच्छा, आगे बात करते हैं, domestic politics की, देखिए, इरान की ज अब यहाँ पे दो party हैं, एक तो reformist हैं, जो कि एक advanced viewpoint रखते हैं, एक conservatist हैं, जो पुराना Islamic viewpoint रहते हैं, रिसेंट्ली elections में जो conservatives हैं, पहले 86 थे, अब उनके पास 221 सीटे आ रही हैं, जो reformist हैं, उनके पास 120 सीटे थे, अब उनके पास 20 सीटे आ रही हैं, और मजलिस में पूछा जा रहा है कि क्या इस deal में ये बोला गया है कि एरान अपना किश आइलेंड चाइना को दे देगा, और चाइना महाँ पर अपना military base बनाएगा, या क्या चाइना अपने soldiers को एरान की धर्थी पर deploy करेगा, इस चीजे के चलते काफी दोस्तों बात हो रही हैं, तो कु एस के pressure में buckle down करके एरान का साथ चोड़ते हैं, ठीक हैं, काफी नंबा हो गया, आर्टिकल आगे चलते हैं, university exams guideline that score low, the UGC insistence on conducting final year varsity test could end up harming the future of the students on many accounts, जैसा कि मैंने अब आपको बता है, university grants commission ने 6 July 2020 को एक notice निकाला, और उस notice की तूर ये निकाला गया कि देखे, university students जिनका final year चल रहा है, उनके exam होंगे, और commission ने क्या बोला, कि भाई देखे, online exam भी करवा लीजे, चाहे pen paper की करवा लीजे, चाहे आप दोनों का blend, चाहे आप दोनों के mixture से करवा लीजे, वो आपके उपर depend करता, बट एक delayed timeline के साथ, September के around, ये exams होंगे, ये बाद बोली की, अब इस decision को छे states में अपोस किया है, पंजाब, महराष्ट, वेस्ट, मंगाल, डेली, ओडिसा और तमिलनादू, उत्तर प्रदेश ही कह चुका है कि हम examination कराएंगे, दिल्ली उनिवरस्टिक स्टुट्स के आप बोल रहे हैं कि ये decision arbitrary है, discriminatory है, public health को खत्रा है और इसको already दिल्ली high court में challenge क किया जा चुका है, UGC क्या logic दे रहा है, UGC बोल रहा है, देखे हम इस basis पर करा रहे हैं इन exams को already देश की 182 universities exam conduct करा चुकी है, और 234 universities देश की August और September में exam conduct कराएंगे, तो जब इतने major scale पर university exam conduct करा रहे हैं final year के, तो बाकियों को भी कराने चाहिए, अच्छा कराने का logic क्या दिया गया है, logic ये दिया गया है, कि देखे भाई, final exams अगर बच्चों के हो जाएंगे, तो उनके हाथ में degree आ जाएगी, वो आगे jobs वगरा के लिए अपलाई कर सकते हैं, अगर अगर उनको फर्दर को पढ़ाई करनी, degree करनी, फॉरण जाना पढ़ने के लिए, तो इन सब पर author क्या बोल रहा है, author बोल रहा है, कि ये चीज़ हमारे सरकार के mindset को दिखाता है, हमारे education के mindset को दिखाता है, कि हमारा education अभी भी examination centric है, उनकी guidelines में एक चीज़ important है, कि exam qualify करना ज़रूरी है, जबकि author यहाँ पर साफ साफ बोल रहा है, कि exams किसी भी तरीके से एक candidate की ability को नह यह दिखाते हैं, यह जो step लिया है, UGC, यह UGC step लेके क्या दिखा रही है, कि certification ज़्यादा ज़रूरी है, ठीके ना, wrote learning ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि practical learning, बहुत सार क्या बोल रहा है, हर साल हमारे देश में बहुत सारे बच्चे suicide कर लेते हैं, इन पढ़ाई की यह जो यह जो pen paper test है, जो कुछ लोग उसमें perform नहीं कर पाते हैं, उसकी वैसे बहुत सारे लोग suicide कर लेते हैं, तो यह जो exam को आप एक benchmark बना रहे हो ना, एक बच्चे की progress का, यह benchmark बनाना गलत है, ऐसा बोलना है यहाँ पर author का, author नहीं यहाँ पर United States का exam पे लिया है, author ने बोला है क कोई भी University Grants Commission जैसी body United States में है ने, UGC की बारे में author ने बताए कि UGC को, चुकि आप नाम में देखी University Grants Commission, Grants का मतलब होता है पैसा, तो UGC को बनाया गया था as a fund granting institution, इसका nomenclature का मतलब ही यही है, लेकिन आप देखो कि जब UGC Act लेके आया 1956 का, तो इस UGC को एक power दी गई कैसे universities कॉम करेंगी, उसको आप coordinate कर सकते हो, तो कुल मिला कि UGC एक regulator बन गया higher education का, जबकि regulator बनना नहीं चाहिए, higher education university के हिसाब से होनी चाहिए, यहाँ पर author बोल रहा है कि बहुत सारी western countries है, दुनिया में ऐसी बहुत सी countries है, जहाँ पर जो teacher होता है, जो academician होता है, वो अप इतने qualified नहीं है, इतने पड़े लिके नहीं, उनके पास, खुद के पास इतने training नहीं है, कि वो बच्चों को बहुत अच्छे से पढ़ा पाएं, तो वो क्या assess करेंगे, फिर यह बोला कि UGC के जो guidelines आई है 6 जुलाई को, इस से पहले already राजिस्थान, हर्याना और महरास्ट यह declare कर चुके हैं, तो हमाई यहाँ पर final year university exam नहीं होंगे, अब आप कहरो final year university exam कहलाओ, तो देखी यह cooperative federalism के against भी जाता है, cooperative federalism में state और center एक दूसरे का साथ देंगा, अगर centers को यह लगता है, कि उनके इलाके में university final exam सोने से coronavirus फैल सकता है, और महरास्टर वेस्ट बंगाल की उसे बहुत खराब है, तो यहाँ पर तो फैल सकता है, जब वो कह रहे हैं कि exam मत कराई, तो exam नहीं करानी चाहिए, states की बाते भी सुननी चाहिए, पर फिलाल के यहाँ पर state की बाते सुनी नहीं जानी है, यह भी बात कही गई जोस्ते यहाँ पर, फिर आगे एक चीज़ कही गई है कि UGC का लॉजिक है कि अगर हम एक्जाम को करा देते हैं फाइनल एर उनिवस्टी एक्जाम को करा देते हैं तो ये future of the students के लिए अच्छा होगा जबकि author यहां पर यह कह रहा कि ये future of the students के लिए अच्छा नहीं बुरा होगा कैसे बुरा होगा वो मैं बताता हूँ normal courses में क्या होता है normal courses में इस समय तक जुलाई का end आ रहा है जुलाई के end आने तक सारे एक्जाम सोचकते हैं ज़रतर एक्जाम के results भी आ गए होते हैं और बहुत सारे colleges अपने provisional certificates मांट रहे होते हैं और इनी provisional certificates के दम पे आप दूसरी जगह पे जाके नौकरी के लिए अप्लाई करते हो किसी higher education पढ़ने के लिए जाना तो वहाँ के लिए अप्लाई करते हो तो अगर आपने b.tec कर लिया है तो b.tec करने के बाद आप MBA के लिए अप्लाई कर सकते हो उसके आगे अगर किसी को course करना है जाके तो वो course तो अल्रणी शुरू हो चुका है तो यहाँ पे आप यह exam करा के किस तरीके से भला कर रहे हो बच्चों का यहाँ पर author यह कहने कोशिश करा समझ रहे हैं ना बात को कोल मिला के कहने का मतलब यह है कि जैसे आपने इस first year, second year के बच्चों के साथ किया है कि उनको previous semester के basis पे उनकी previous performance के basis पे आप pass करने की बात कर दो उसी तरीके सा final year में भी कर सकते हो कम से कम उनको certificates मिल जाएंगे तो वो आगे जाके employment के लिए आगे पढ़ाई के लिए अपलाई कर सकते हैं चुकि अगर certificates देने तो अभी देने उसकी basis पे आगे अभी apply करेंगे लोग employment के लिए और पढ़ाई के लिए तो certificate आप कब दोगे जब exam ही September end में होगा और माल लो कोरोना का pandemic फैल गया तो exam होगा ही नी फिर क्या करोगे फिर आगे author ये कह रहा है कि देखे infection हो सकता है सबसाइड ना करें और WHO ने तो बोली दिया कि भाईया ये कोरोना वाइरसी क्रासिज और गंदी होने वाली है तो अगर ये कोरोना वाइरसी क्रासिज और गंदी हो गई तो UGC जिसने अभी September की deadline रखी हो सकता हो deadline को आगे shift करें या फिर universities से बोला जाए कि आप online exams conduct कराओ हर case में अगर universities online exam conduct कराती है हर case में तो यहाँ पर discrimination हो जाएगा कैसे discrimination हो जाएगा वो बच्चे जो गरीब घरों से आते हैं जिनके पास ना internet है, ना electricity है, ना study material है वो क्या पढ़ेंगे वहीं पर वो बच्चे जिनके घरों में सारा पढ़ने का environment है पैसे है, electricity है, सब कुछ है वो automatically गरीब बच्चों के comparison में, advantage में आ जाएंगे दूसरी बात यह बोली गई कि मान लिजे, कोरोना वारस ज्यादा फैल गया और आपको deadline आगे बढ़ानी पड़ी कि आपने exam cancel करने पड़के September आते आते, तो आपके जो पूरी exercise है न, यह failure, fail हो जाएगी, ओके और हो सकता है, कि September तक आते आते, अगर exams को cancel करने की बात हो जाए, तो government की उपर इतना pressure आ जाए, दोस्तों की government की policy गलत है, जब भी government की कोई policy गलत हो जाती है, opposition attack करता है, समझगे न, अब government की यहाँ पर policy गलत हुए, opposition ने attack किया, तो हो सकता है, government pressure में exam करने लगे, तो वो भी coronavirus की infection को spike कर सकता है, फिर यह जो 4-6 महिने का time है, मई, जून, जुलाई, अधर्स, यह वाला जो time है, तो उस तो ही बहुत important है, और यहाँ पर दो अलग groups बनते हैं, एक तो elite का group बनता है, privileged class का group बनता है, जो की अपने घरों में आराम से बैठा है, उनके पास खाने पीने, कोई problem नहीं है, किसी भी तरीके की नौबी problem नहीं, वो आराम से बैठके पड़ रहे हैं, वहीं पर उनके कुछ ऐसे साथी हैं, जो की गरीब घर के हैं, जो की इससे में पर disadvantage है, कुछ हो सकता है, गरीब घर के नहीं हो, हो सकता है, वो remote areas में रहते हैं, उनके पास connectivity नहीं हो, कुछ ऐसे हैं, जहां पर इनके घर में coronavirus positive cases आ गया है, तो उनके घर में वैसे ही बवाल चल रहा है, ठीक है, ऐसे लोग disadvantage में आ जाएंगे, तो कुछ लोग advantage में आ जाएंगे, कुछ लोग disadvantage में आ जाएंगे, इस advantage और disadvantage को कम करने के लिए better यह है, कि या तो आप पिछले semesters के performance के basis पे इनको degree या दे दो, या फिर आप exams overall cancel कर दो, और एक साल का gap कर दो, कुछ इस तरीके का यहां पर उतर करने की कोशिश कहा रहे हैं तो यह था एक important article, आगे चलते हैं beyond the pale, अशोक गहलोट has managed the crisis, बट राजस्थान is in a prolonged political drama यहां पर क्या कहा जा रहा है दोस्तों, देखे political morality पर यहां पर आवाज उठाई जा रही है राजस्थान में बवाल आपको पता है, अशोक गहलोट जी मां के CM है, और former deputy थे आपके CM, सचिन पाइलट सचिन पाइलट और अशोक गहलोट जी के बीच में हो गया बवाल, एक्चिन पाइलट जी के पहले से political ambitions थे, उनका इस अपना था कि वो राजस्थान के CM मन जा है, ऐसे बहुत सारे लोग बोलते है, newspaper reports के साब से बता रहा हूँ मेरा खुद का कोई यहां पर personal view नहीं है लेकिन आप देखें, कि अब एक turf war से चुड़ गया है और भले ही सचिन पाइलट जी बार बार public में आके बोल रहे है कि मेरा बीजेपी से कोई लेना देना नहीं है, मेरी बीजेपी के साथ कोई partnership नहीं है बट जो भी सचिन पाइलट जी यहां पर कर रहे है, वो बीजेपी की actually interest की तरफी जा रहा है यह सब बाते बुलीगी तो सचिन पाइलट जी ने किया क्या? पास में जो बीजेपी रूल हरियाना स्टेट है, वहां पर एक resort book किया और जितने भी सचिन पाइलट के supporter MLS थे, वो वहां पर जाके कुछी सरीके की कुछ party कर रहे थे कुछ बाची चल ली जिनकी आपस में Congress centralized leadership जब अशोक गैलोड को यह बात पता चली तो नोंने उसे सवाल पूचा कि भाई आप यह क्या कर रहे है क्या ऐसा कुछ जो अभी राजिस्थान में हो रहा है पहले कुछ हुआ है, बिल्कुल हुआ है दोस्तों कमलनाच जी की government गिर गई थी मार्च 2020 में और फिर से शिवरासिंच चोहान आ गए आपके राज में कमलनाच जी आप कह सकते हैं लगातार 13 साल सीम रहे है और 2018 में शिवरासिंच चोहान लगासार 13 साल सीम रहे है 2018 में पावर में कौन आए? कमलनाच जी और मार्च 2020 में उनकी गिर गई सरकार तो यहाँ पे काफी बवाल हो गया है तो जो ruling party है राजिस्थान की उसके फारत एक FIR spine की गई किसके अगेंस्ट में? union minister गजेंदर सिंग शिकावत के अंदर में जो Congress की centralized leadership है Congress की जो state leadership है राजिस्थान में वो लगातार यह बोल रही है कि जो BJP है जो BJP की centralized leadership है वो सरकार गिराने की कोशिश कर रही है और जो राजिस्थान के speaker है उन्होंने एक notice issue किया है Mr. Sachin Pilot को और 18 MLS को किसके अंदर? Anti-Defection Law के अंदर उनसे बोला गया है कि 21 जुलाई तक आके अपना statement दीजे नहीं तो आपको निकाला जा सकता है assembly से तो कुल मिला के देखें यहाँ पे कुछ confrontation की situation मन रही है एक तो राजिस्थान state government और central government की बीच में confrontation की situation मन रही है एक राजिस्थान state government और हर्याणा की state government की बीच में confrontation की situation मन रही है चुकि अगर ये सारे MLS राजिस्थान में होते तो कुछ इनके ओपर police action कर सकते थे ruling party हर्याणा में जाके बैठ गया है तो किसी तरीके का police action हो नहीं सकता प्लस judiciary भी यहाँ पर involved हो रही है high court की भी involvement यहाँ पर अब होती हुई नजर आ रही है चुकि speaker ने high court को बताया है ठीके भाई की जो notice दिया है इनको anti-defection का notice दिया गया है Mr. Pilot को रठारा MLS को इस पर reply करने की जो deadline दी गई है वो है 21 July अब यहाँ पर दोस्तों देखें political morality के बाद आ रही है लोग इन political representatives को चुन के सरकार में बठाते हैं और ये political representatives अपने आपको चुनने के बाद देखे क्या काम कर रहे है development का तो कुछ काम होनी रहा है coronavirus का pandemic फैल रहा है दुनिया भर में लोग परशान है चाइना के साथ stand-off चल रहा economy बिलकुल नीचे जा रही है और ये चुने हुए representatives देखिये क्या कर रहे है लोगों के बारे में कहीं से भी लग रहा है कि ये लोगों के बारे में सोच रहे है अलगी level का बवाल चल रहा है इस तरीके करके statements आप ethics के paper में किसी और paper मिली सकते है बिना किसी political party का नाम लिए बिना किसी leader का नाम लिए हो गए ठीक है आगे चलते है यहाँ पर बात कि एक coronavirus के infection milestone of a million शुरुवात कैसे की गई 16 जोलाई को news आई इंडिया में 25,000 से जाज़े deaths हो गए शुरुवात में देखा जाए तो coronavirus के pandemic को शुरू होने के बाद 109 दिन लगे थे इंडिया में 1,00,000 केसिस पहुँचने में 1,00,000 से 2,00,000 केसिस पहुँचने में लगे 15 दिन और उसके बाद अगर पिछले कुछ दिनों के बाद करें तो देखिए दोस्तों 1,00,000 केसिस एबल 3 दिनों में आ रहे है तो situation बहुत ज़ादा खराब है test positivity rate जो है इंडिया में वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है लास्ट कुछ दिनों के बाद की जाए तो जितने भी coronavirus के test हुए है आप कह सकते हो 10.3% का test positivity rate है यानि अगर 3 दिन में 1,00,000 केसिस जुड़ रहे हैं तो लगबग 33,000 केसिस मान लिजे एक दिन में और अगर 3,00,000 से ज़ादा testing हो रही है तो 10.3% के test positivity rate के साफ से डेली के बेसिस पे लगबग 33,000 केसिस जा रहे है तो मतलब एक चीज तो बहुत अच्छी हो रही है कि हमारे यहाँ पे जो testing की speed है वो बढ़ गई 3,00,000 से ज़ादा test हम लोग एक दिन में कर रहे हैं बट वो अभी भी enough है नहीं चुकि देखें अगर हमारा test positivity rate बढ़ रहा है तो कहीं न कहीं यह कहा जा सकता है कि जो community spread है virus का वो शुरू हो चुका है तो यह जो चीज़ें होती है ना contact tracing, testing, isolation यह बहुत ज़रूरी होगा मैं आपको एक example देता हूं दोस्तों administration में lapses किस तरीके से हैं मैं Mumbai में रहता हूं मेरे wife के office में दो लोगों को corona निकला COVID positive थे वो तो office में काफी बवाल समझ गया तो उसके अलावा 78 जो लोग थे जो WLs office में आते थे वो tension में आ गये उन्होंने बोला करें तो करें क्या सबने घर पे phone लगाया अब सबको टेस्ट कराना था केवल उन 78 लोगों को नहीं जो दो लोगों को corona positive हो उनको तो करो quarantine किया गया उसके अलावा जो 78 लोग थे वो और उनकी family immediate danger पे आ गई मेरे को भी phone आया मैं भी tension में तो अब हम लोगों ने सोचा कि COVID-19 का test कहा कराया जा अब COVID-19 की test में जब हम लोगों ने सरकारी hospital में phone किया तो भाईया वहाँ पे problem थी क्या problem थी? सरकारी hospital में जो number मिल रहा था corona की testing का मतलब एक तो शाम को या अगले दिन उपर से वहाँ पे बहुत भीड़ उपर से result आएंगे 7 दिन के बाद और 7 दिन में तो भाईया कितने लोगों को infect कर देंगे पता ही नहीं है अगर मालो हम में से किसी को निकलाए तो तो हम लोगों ने मजबूरी में Apollo hospital गया और Apollo hospital में जाके 4,250 रुपीज पर हैड का हमने test कराया अब normal case में सोची है दोस्तों क्या कोई इंसान मतब जब बहुती जगत अब खराब हो जा तो ही करे जाके तो बात अलग है 4,250 रुपए देखे जो test result है वो अगले दिन आगे 36 गंटे के अंदर अंदर fortunately सब का COVID negative आया किसी का positive नहीं है इस time period में देखिए administration की तरफ से phone नहीं है अब यहाँ पर मैं administration की गलती नहीं निकाल रहा हूँ देखे administration के पास भी बहुत problems है महरास्टर में और खासकर मुंबई में Corona की problem बहुत ज़ादा है बट क्या है कि author यहाँ पर क्या कहने कोशिश कर रहा है author कहने कोशिश यह कर रहा है और वो Corona positive निकलता है तो इन 5 से 7 दिनों में वो कितने लोगों को infect कर देगा इसकी कोई हिसाब नहीं है एक तरीके का catastrophic वो हो जागा और ऐसा कुछ हो भी रहा है आप देखे केरेला, केरला की बात करे करनाटका की बात कर लिजा रेट कम हुआ है बाद डेली का स्टोरी ही अलग है वहाँ पे rapid kids का इस्तमाल हो रहा है rapid kids, antigen kids इसके बारे मैंने पिछले एडिटोल वीडियो में बताया है वो कितनी positive है, कितनी effective है इसके बारे में भी doubt है मुंबई के धारावी में चीज़ों को गया है, गुजरात में 9.1% का test positivity rate चल रहा है तेलांगना में 18.4% का test positivity rate चल रहा है तेलांगना में 18.4% का test positive rate है 13,000 से जादा केसा हो चुके हैं पिछले दो दिनों में, लेकिन फिर भी वहाँ पे testing को बढ़ानी रहे तो कुल मिना के बात यह हो रही है यह catastrophic हो जागा, यहाँ पे New York का example दिया गया, New York में गंदा फैला था Corona virus बट फिर भी उसको control कर लिया गया, चुके testing जबरदस्त हुई उस चीज़ को बाद में दवाया नहीं गया, आगे उसके साथ deal किया गया, लडाई की गया यहाँ पे state governments इस चीज़ को दवाने की कोशिश कर रही हो और दवाना counterproductive हो जागा, यह बोला जारा साथिकल में तो बस अब ख़तम करते हैं अपने discussion को दोस्तों I hope आपको यह discussion पसंद आया हो, thank you for watching have a great day and thank you for your patience, good bye